तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं अगर किसी मोबाइल में चार्जिंग का फॉल्ट आ गया, यानी कि चार्जर जोड़ने पर मोबाइल में चार्जिंग नहीं शो रहा है, यानी कि मोबाइल का या मोबाइल की जो बैटरी है वो चार्जिंग नहीं ले रहा है। चार्जिंग प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको बेसिक ट्रबल शूटिंग करनी है। तो बेसिक ट्रबल शूटिंग स्टार्ट होती है चार्जर से। तो सबसे जो फर्स्ट स्टेप होती है चार्जिंग प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, check the charger. If the voltage is about five volt then charger is okay. यानी कि मोबाइल की जो चार्जर होती है, आपकी जो मोबाइल की जो जेन्यून चार्जर है उसको, उसकी जो वोल्टेज है उसको आप चेक करें मल्टीमीटर यूज करके। और मल्टीमीटर यूज करके उस वोल्टेज चेक करने पर वो वोल्टेज की जो वैल्यू है वो फाइव वोल्ट आनी चाहिए। और वोल्टेज फाइव के करीब है तो आपका चार्जर बिल्कुल सही है, और चार्जर सही है तो फिर आप दूसरे स्टेप के लिए जा सकते हो। यानी कि पहले आपको क्या करना है, जो मोबाइल की चार्जर है उसको चेक करना है। इसको किस तरह से चेक किया जाता है ये मैं अभी ये मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो इसको चेक करने के लिए, तो चार्जर को चेक करने के लिए क्या करना है, मल्टीमीटर आप देख सकते हो डिजिटल मल्टीमीटर है, तो इसको 20 वोल्ट डीसी में सेट कर लेना है। यहाँ पे 20 वोल्ट डीसी का रेंज है, तो इस तरह से आप इसको मैं 20 वोल्ट डीसी में इस तरह से रेंज देख सकते हो, डीसी का सिंबल है, 20 वोल्ट है, तो 20 वोल्ट डीसी में सेट कर लेना है। तो चार्जर को पावर के साथ कनेक्ट कर देना है और स्विच ऑन कर देना है। फिर इसकी जो पिन होती है उस पिन में आपको वोल्टेज चेक करना है। जैसे एक, एक वायर को आप यहाँ पे रख दे और एक वायर को इसके अंदर इस तरह से डालें। इस तरह से अंदर डालने पर आप देख सकते हैं यहाँ पे वोल्टेज जो है, तो दोस्तों इस तरह से आप चार्जर को चेक करना है। चार्जर को चेक करने के बाद अगर वोल्टेज इस तरह से आ रही है तो आपका चार्जर जो है बिल्कुल सही है। तो चार्जर सही हो जाने के बाद अब हमें क्या करना है, तो दोस्तों अगर इस तरह की चार्जर हो, जैसे अभी मोस्टली मोबाइल्स में कुछ इस तरह की चार्जर यूज होती है, तो इस तरह की चार्जर को किस कैसे चेक करना है, तो इसके लिए भी आपको जोड़ देना है और फिर एक, एक जो ये प्रोब है इसको बाहर बॉडी पे टच कर लेना है और फिर दूसरे इस पिन को यहाँ पे टच करना है, पिन अंदर की जो पिन है उसमें टच करना है। इस तरह से पिन को मैं इस तरह से यहाँ पे पहले टच कर लेता हूँ और फिर ये जो दूसरा तार है उसको अंदर इसमें पिन में टच करनी है। तो देख, तो आप देख सकते हैं इसका जो रीडिंग है 4.86, मतलब ये चार्जर 5 वोल्ट का है और जो चार्जर था वो लगभग 6 वोल्ट की चार्जर थी। ये चार्जर बिल्कुल सही है। तो चार्जर सही हो, हो जाने के बाद अगर चार्जर में कोई फॉल्ट होता तो हमें चार्जर को रिप्लेस करना पड़ता, लेकिन चार्जर फिलहाल बिल्कुल सही है। तो अब हम क्या कर सकते हैं, चार्जर सही है तो फिर हम दूसरे स्टेप पे जंप करते हैं। दूसरा स्टेप हमारा क्या है वो देखते हैं। चार्जर चेक करने के बाद फिर हमें क्या करना है, check battery voltage, it should be higher than 3.5। तो बैटरी की वोल्टेज को चेक कर लेना है। बैटरी की वोल्टेज कितनी होनी चाहिए, अगर बैटरी, बैटरी आप, आपकी सही है तो उसकी वोल्टेज 3.5 से लेके 4.2 के बीच में होनी चाहिए। तो बैटरी की वोल्टेज चेक कर लेना है। तो चलिए मैं उसको भी चेक करके दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे एक बैटरी है, बैटरी की वोल्टेज भी बिल्कुल उसी तरह से चेक कर सकते हैं जिस तरह से हमने चार्जर चेक किए थे। आप देख सकते हो बैटरी का वोल्टेज, बैटरी में कितना वोल्टेज है, 4.0, यानी कि ये बैटरी भी बिल्कुल सही है। लेकिन अगर अगर बैटरी का वोल्टेज अगर कोई लो दिखाता है, चलिए मैं एक और बैटरी आपको चेक करके दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पे एक और बैटरी है, इसको मैं चेक करता हूँ, प्लस और माइनस में इस तरह से आप टच कर सकते हो। तो दोस्तों देख सकते हो इस तरह से जैसे बैटरी का वोल्टेज अभी बिल्कुल जीरो दिखा रहा है, तो इस बैटरी का वोल्टेज बिल्कुल जीरो है। तो ये बैटरी क्या है, फॉल्टी है। तो अगर आपका बैटरी का वोल्टेज जीरो हो या 3.5 से लो हो तो आपका बैटरी काम नहीं करेगा। तो बैटरी, किसी बैटरी का वोल्टेज अगर 3.5 से लो दिखा रहा है तो उसको क्या करना है, या तो बैटरी को बूस्ट कर लेना है या तो बैटरी को रिप्लेस कर देना है। तो नो चार्जिंग फॉल्ट का जो स्टेप था पहला वो था चार्जर को चेक करना, सेकेंड स्टेप था बैटरी को चेक करना। उसके बाद हमें क्या चेक करना है, चेक चार्जर कनेक्टर, रिसोल्ड और रिप्लेस। चार्जर कनेक्टर को चेक करना है, यदि चार्जर कनेक्टर अगर फॉल्टी है तो उसको हमें रिसोल्ड कर लेना है, अगर वो बोर्ड से थोड़ी अलग हो गई है या तो उसको रिप्लेस कर देना है। तो चार्जर कनेक्टर किस तरह से चेक करते हैं तो उसकी उसको भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैं एक पुराने मोबाइल, कीपैड मोबाइल की चार्जर कनेक्टर को मैं आपको दिखाता हूँ। इसकी चार्जर कनेक्टर को, चार्जर कनेक्टर डिफरेंट हो सकती है, तो किस तरह से चेक करना है, एक नए मोबाइल में किस तरह से चेक करना है, पुराने मोबाइल में किस तरह से चेक करना है, दोनों की इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे देता हूँ जिससे आपको काम करने में आसानी होगी। तो मोबाइल को खोलने के बाद अब चलिए यहाँ पे देख सकते हैं आप चार्जर कनेक्टर यहाँ पे लगा हुआ है, इसमें इसमें ये चार्जर कनेक्टर है। अभी बोर्ड को निकालने के बाद आप देख सकते हो इसका चार्जर कनेक्टर कुछ इस तरह से, अगर इस तरह का चार्जर कनेक्टर है तो आपको बिल्कुल आसान हो जाएगा चेक करना। इसके लिए इसके लिए क्या कर सकते हो आप, जैसे इसका जो इसका जो चार्जर है उसको इसके अंदर डाल देना है। इसके अंदर डालने के बाद आपको इसकी जो पिने यहाँ पे देख रहे हैं, दिख रहा है, इसकी दोनों पिने में वोल्टेज चेक करनी है। इस तरह से इसकी दोनों पिन में वोल्टेज चेक करनी है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे इसका वोल्टेज आ रहा है 5.98। नेगेटिव मतलब ये तार अगर उल्टा हो जाए तो नेगेटिव रीडिंग आता है, तो इसको आप उल्टा करके फिर से चेक कर सकते हो। जैसे देखिए देखिए यहाँ पे दोस्तों, मतलब ये चार्जर कनेक्टर बिल्कुल सही है। तो इस तरह से आप चार्जर कनेक्टर फॉल्टी है या सही है उसके भी आप कंफर्म कर सकते हो। तो चार्जर कनेक्टर के बाद चलिए अब अगर इस तरह का बोर्ड है, इस तरह का बोर्ड है तो इसमें क्या करना है, इसमें इसमें भी बिल्कुल उसी तरह से आप चेक कर सकते हो। जैसे इस कनेक्टर को यहाँ पे जोड़ देना है। जोड़ने के बाद अब इसकी जो पिने यहाँ पे आप देख रहे हो, जो पिन यहाँ पे दिख रहा है उसमें आपको वोल्टेज चेक करना है। तो इसमें वोल्टेज चेक करने के लिए तो इसमें वोल्टेज चेक करने के लिए क्या करना है, आपको जो ये ब्लैक प्रोब है इसको यहाँ पे रख देना है। ब्लैक प्रोब को कहीं माइनस पे, इस तरह का जो पॉइंट होता है वो सभी माइनस पॉइंट होती है, जो बड़े बड़े पॉइंट बने होते हैं बोर्ड में, तो कहीं एक माइनस पॉइंट पे टच कर देना है। फिर इसकी जो पिने हैं उसमें आपको चेक करना है, जो चार्जर की कनेक्टर की जो पिन होती है उसमें आपको चेक करना है। तो मैं यहाँ इसको रख रख देता हूँ और फिर इसकी पिन में मैं वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ आपको। तो दोस्तों आप देख सकते हो इसका जो वोल्टेज है यहाँ पे ये दिखा चुका है। इसका पॉजिटिव पिन में वोल्टेज चेक करना और किसी पिन में वोल्टेज नहीं आएगा। देख सकते हो इसका जो पॉजिटिव पिन होगा उसमें आपको इस तरह से वोल्टेज दिख जाएगा। तो तो चार्जर जोड़ने के बाद इस इस साइड अगर वोल्टेज आ रही है तो इसका चार्जर कनेक्टर बिल्कुल सही है। तो इस तरह से हम बैटरी को चेक कर सकते हैं, चार्जर को चेक कर सकते हैं, बैटरी को चेक कर सकते हैं और फिर हम चार्जर कनेक्टर को भी चेक कर सकते हैं। तो अगर चार्जर कनेक्टर में वोल्टेज नहीं आई होती तो हमें चार्जर कनेक्टर को रिसोल्व करके देखना होता, मतलब इसको आयरन से हम जोड़ के देखते, और अगर फिर भी नहीं होता तो हमें चार्जर कनेक्टर रिप्लेस करना पड़ता। अब इसके बाद इतना हो जाने के बाद भी अगर काम नहीं कर रही है, मतलब चार्जर कनेक्टर भी सही है, बैटरी भी सही है, चार्जर भी सही है, फिर भी चार्जिंग नहीं हो रहा है, तो फिर आपकी जो बोर्ड है उसमें फॉल्ट हो सकती है। तो उसके बाद क्या करना है आपको, check charging section on mobile PCB. Mobile की जो बोर्ड होती है उसमें आपको चार्जिंग सेक्शन चेक करना होता है। तो चार्जिंग सेक्शन की डायग्राम कुछ इस तरह से होती है, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे चार्जर में दो पिनें होती है, प्लस और माइनस। अगर चार पिन की चार्जर है तो उसमें कुछ इस तरह से होगी, प्लस माइनस, और बीच की जो दो पिनें होती है वो डाटा के लिए होती है। मतलब चार्जर के लिए आपको सिर्फ दो ही पिन जरूरी होती है। किसी में पांच पिन भी, फाइव पिन भी दिया होता है तो जो एक्स्ट्रा एक और पिन होता है वो किसी काम के नहीं होता है, वो मतलब डमी पिन होता है जिस जो यूजलेस होता है। तो जो चार्जिंग सेक्शन है मोबाइल का वो कुछ इस तरह से होता है दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पे। जैसे एक नेगेटिव पॉइंट हो गया तो नेगेटिव को डायरेक्ट ग्राउंड कर दिया गया होता है, और जो पॉजिटिव होता है उस लाइन में आपको इस तरह का एक कंपोनेंट लगा होता है, इसको फ्यूज बोला जाता है। ये फ्यूज है, ये इसको इस तरह का कैपेसिटर डाला जाता है, ये कंपोनेंट कॉइल हो गया, ये हो गया जीनर डायोड जेड डी, और ये हो गया चार्जिंग आईसी। ये चार्जिंग आईसी हो गया, फिर पावर आईसी हो गया, फिर एक रजिस्टर के थ्रू क्या होता है बैटरी को वोल्टेज सेंड कर दिया जाता है। तो जो चार्जर जो फाइव वोल्ट सेंड करती है, यहाँ पे जो चार्जर चार्जर द्वारा जो पाँच वोल्ट यहाँ पे सप्लाई होता है वो पाँच वोल्ट इस कंपोनेंट यूज करके फिल्टर की जाए, जैसे फ्यूज डाला जाता है। अगर किसी फॉल्ट के कारण अगर ज़्यादा करंट यहाँ पे फ्लो हो तो फ्यूज जल के आगे की सेक्शन को प्रोटेक्शन करने की काम करेगी। और फिर अगर एक कैपेसिटर मतलब ये जो वोल्टेज आती है वो प्योर डीसी नहीं होती है, इसीलिए उसको फिल्टर करने के लिए इस तरह से कैपेसिटर और कॉइल का इन यूज़ किया जाता है। और फिर इस तरह से जीनर डायोड यूज़ किया जाता है। जीनर डायोड भी पाँच वोल्ट का ही जीनर डायोड डाला जाता है। जब जीनर डायोड का मेनली काम क्या होता है, अगर पाँच वोल्ट का जीनर डायोड हो तो पाँच वोल्ट तक ये ब्लॉक करेगा, यहाँ यहाँ मतलब पाँच वोल्ट को इधर नहीं जाने देगा। लेकिन अगर चार्जर कभी मानिए सेवन वोल्ट सप्लाई कर रही है तो जीनर डायोड तो पाँच वोल्ट का है, तो ये क्या कर देगा, दो वोल्ट टू वोल्ट ये नीचे सेंड कर देगा, मतलब टू वोल्ट का एक ग्राउंड में सेंड कर देगा। और बाकी इधर ऑलवेज फाइव का फाइव, मतलब फाइव आए तो पूरी फाइव को रोकेगा, तो पूरी फाइव इधर मतलब आईसी की तरफ चली जाएगी। अगर फाइव से ज़्यादा आ रही है तो जो ज़्यादा वोल्टेज होता है, जो एक्स्ट्रा वोल्टेज होता है, उसको ये जीनर डायोड अपने अपने थ्रू पास करके ग्राउंड में सेंड कर देती है। तो इस तरह से ये वोल्टेज रेगुलेशन, इसको वोल्टेज रेगुलेशन बोला जाता है। मतलब ज़्यादा वोल्टेज आए तो उसको बाईपास करके जितना इसको ज़रूरत है उतना ही वोल्टेज आगे सेंड करने का काम के लिए जीनर डायोड यूज़ किया जाता है। उसके बाद चार्जिंग आईसी हो जाती है। उसके बाद जो चार्जिंग आईसी वोल्टेज आउट करेगी वो लगभग 4.2 से 4.4 वोल्ट के करीब होती है। यानी कि जो हमारा बैटरी है उसको उसको जो बैटरी का मैक्सिमम वोल्टेज है, बैटरी को मैक्सिमम three point three point seven से लेके 4.2 वोल्टेज तक का ज़रूरत होता है। तो उतना ही वोल्टेज क्या करती है ये चार्जिंग आईसी, जो 5 वोल्ट हम 5 वोल्ट या 6 वोल्ट जो भी ये वोल्टेज यहाँ इनपुट में आता है उसको इतना वोल्टेज में कन्वर्ट करके वो पावर आईसी को सप्लाई कर देती है। और पावर आईसी फिर एक रजिस्टर, फ्यूजेबल रजिस्टर डाल के फिर बैटरी की जो प्लस पिन है वहाँ पे दे देता है। और फिर जो हम जब यहाँ पे हम बैटरी डालते हैं तो हमारा बैटरी चार्जिंग करने लगता है। तो दोस्तों इस तरह से चार्जिंग सर्किट का कुछ स्ट्रक्चर होता है और चार्जिंग सर्किट का ऑपरेशन होता है और चार्जिंग सर्किट किसी कुछ इसी तरह से फंक्शन करता है। लेकिन कभी समटाइम्स क्या होता है, जो अभी नए बोर्ड आ रहे हैं उसमें जो चार्जिंग आईसी है वो चार्जिंग आईसी ऑप्शनल हो जाता है। मतलब चार्जिंग आईसी को पावर आईसी के अंदर ही डाली गई होती है। मतलब पावर आईसी और चार्जिंग आईसी का काम एक पावर आईसी ही अकेले ही करता है। तो चार्जिंग आईसी किसी बोर्ड में हो सकती है, किसी में नहीं भी हो सकती है। तो किसी भी बोर्ड में अगर चार्जिंग नहीं हो रही है तो मोस्टली जो फॉल्ट होती है वो फ्यूज या आगे का फ्यूज जाने की चांसेस होती है, या कैपेसिटर जाने की चांसेस होती है, या कॉइल में उतना फॉल्ट नहीं आता है, या जीनर डायोड जाने की चांसेस होती है, और और ये सभी सही है तो तभी ये आईसी में कोई फॉल्ट आएगी। तो आईसी का जब फॉल्ट होगी तो इसको रिपेयर करना थोड़ी मुश्किल हो जाता है, लेकिन इस कंपोनेंट को आप बहुत ही आसानी से रिपेयर कर सकते हो। तो इस कंपोनेंट को कैसे फाइंड किया जाए और इसको किस तरह से रिपेयर किया जाए उसको इसकी उसकी इन्फॉर्मेशन चलिए हम देखते हैं। तो दोस्तों ये, ये जो चार पिन वाले सर्किट है वो भी सेम टू सेम उसी तरह होता है। इसका जो बीच का पिन है वो डाटा है, उस डाटा पिन सीपीयू से डायरेक्ट करने, मतलब ये जो डाटा पिन है वो सीपीयू के मोबाइल की जो सीपीयू होती है उससे कनेक्ट हो जाता है, और बाकी प्लस पिन का जो कनेक्शन होता है वो बस सिम उसी तरह होता है। तो चलिए इस सेक्शन को हम बोर्ड में एक बार देखते हैं।
तो दोस्तों किसी भी मोबाइल की चार्जिंग सेक्शन को फाइंड करने के लिए सबसे पहले आपको कहाँ देखना है, इस तरह की मोबाइल को बोर्ड को आप ले ले। जैसे मैं एक और दूसरा बोर्ड में मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसमें कुछ कंपोनेंट्स क्लियर है जिसे मुझे समझाने में आसानी होगी, लेकिन इसमें जो प्रोसेस है उस वही प्रोसेस सभी मोबाइल में होती है उसमें। तो दोस्तों मैं एक मोबाइल की एक दूसरा बोर्ड में मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ किस तरह से चार्जिंग सेक्शन को फाइंड करनी है। जैसे ये पॉइंट जो आप देख रहे हैं ये चार्जिंग कनेक्टर जोड़ने का पॉइंट है। यहाँ पे जैसे हाउसिंग में जो कनेक्टर होता है वो इस तरह से इस जगह पे टच होता है। जैसे जो चार्जिंग कनेक्टर जो इस तरह का जो चार्जिंग का कनेक्टर का जो पिन होता है वो बोर्ड में रखने के बाद क्या होता है, इस तरह से इस ये जो दोनों पॉइंट है इसका जो दोनों पिन है, दो पिन है, वो इस तरह की जो टिप बनी होती है बोर्ड के ऊपर उसमें टच हो जाता है और फिर यहाँ से वोल्टेज सप्लाई करता है। तो हमें किस तरह से फाइंड करना है इस चार्जिंग, इसका चार्जिंग सेक्शन का कंपोनेंट कौन सी है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये दोनों, ये दोनों चार्जिंग की जो पिन हो गई, ये दोनों में से एक माइनस पिन है और एक प्लस पिन है, और उसको आप बड़े आसानी से फाइंड कर सकते हो क्योंकि माइनस पिन आपको मालूम है, माइनस पिन फाइंड करने का जो इजी आइडिया है कहीं पे आप रख ले और फिर ये दोनों पिन में आप टच करो। टच करने के बाद एक में बीप देगी और दूसरे में बीप नहीं देगी। तो जो बीप पिन बीप दे रही है वो माइनस है और जो बीप नहीं दे रही है वो प्लस है। अगर दोनों दे रही है तो इसका मतलब आपका जो ये आपका इस, इस लाइन में होने वाली कोई कंपोनेंट शॉर्ट है। तो अगर बीप नहीं दे रही है तो इसको में शॉर्टिंग का प्रॉब्लम नहीं है, इस तरह से आप फाइंड कर सकते हो। लेकिन चलिए अब इसका कंपोनेंट कैसे फाइंड करना है, तो इस कंप-, इसका कंपोनेंट जो एक टिप है इसी के बगल में होती है, मतलब इसी के करीब, इसके आसपास ही आप इसका कंपोनेंट को फाइंड कर सकते हो। जैसे आपका इसका जो ये जो कंपोनेंट है आप यहाँ पे देख सकते हो, बहुत सारे कंपोनेंट इसके करीब में रखा हुआ है। तो ये जो कंपोनेंट है तो इसका कंपोनेंट यही है, ये सभी जो आप कंपोनेंट यहाँ इसके करीब में आप देख रहे हो ये सभी कंपोनेंट इसी का है। तो कैसे आप, तो ये कंपोनेंट इसका है या नहीं है इसको कंफर्म करने के लिए आप क्या कर सकते हो, इसकी जो पॉजिटिव लाइन है उसमें आपको इस तरह से एक प्रोब को रख देना है और फिर इससे कंटिन्यूटी चेक करना है, यानी, यानी कि सभी कंपोनेंट में चेक करके देखना है, मतलब इसके साथ एक कनेक्शन दिखा रही है कि नहीं है। और इसके साथ एक कनेक्शन दिखा रही है तो ये कंपोनेंट इसी की है। जैसे आप देख सकते हो मैंने एक कंपोनेंट में टच किया तो इसके साथ एक कंपोनेंट कंटिन्यूटी दिखा रही है। ये फ्यूज है, ये बहुत छोटी सी कंपोनेंट यहाँ पे फ्यूज है। इसके साथ ही एक ब्लैक सा बड़ा सा ब्लैक कंपोनेंट रखा हुआ है, एक कॉइल है और उसके साथ ही एक कैपेसिटर रखा हुआ है। तो कैपेसिटर पैरेलल ही होता है तो इसीलिए कैपेसिटर का एक साइड ही इसके साथ बीप देगा और एक और कैपेसिटर, मतलब दो कैपेसिटर रखा हुआ है। मैंने डायग्राम में सिर्फ एक ही कैपेसिटर बनाया है, लेकिन इस बोर्ड में दो दो कैपेसिटर रखा गया है। तो कंपोनेंट का जो क्वांटिटी है वो कम ज़्यादा हो सकती है, डिपेंड करता है आपकी मोबाइल कितनी क्वालिटी, कितनी महंगी मोबाइल है उसके अनुसार। मतलब जितनी महंगी है, जितनी ज़्यादा बढ़िया कम मोबाइल होगी उसमें कंपोनेंट का नंबर ज़्यादा उतना ही ज़्यादा होगा। उसके बाद ये जो छोटी सी वो ये छोटा आईसी शेप का जो पार्ट आप देख रहे हो ये है जीना डायोड। तो इसका जो कंपोनेंट है सभी यहाँ पे आप देख लिया दोस्तों। इसके बाद एक इसका जो कनेक्शन है वो सीधे इसमें चार्जिंग आईसी नहीं है, अगर चार्जिंग आईसी होती तो यहीं पे रखी गई होती। तो किसी मोबाइल में चार्जिंग आईसी होती है, किसी में नहीं होती है। और इसके बाद इसका जो कंपोनेंट के बाद इसका जो कनेक्शन है वो पावर आईसी के साथ हो जाता है। तो पावर आईसी कौन सा है इसमें, पावर आईसी ये है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो, क्योंकि पावर आईसी कैसे आइडेंटिफाई करना है इसके बारे में मैंने पहले वीडियो बना चुका हूँ मैं, तो इस वीडियो को आप देख सकते हो। ये पावर आईसी है और पावर आईसी के बाद यहाँ एक रजिस्टर होते हुए ये कहाँ चली आती है, इसमें ये बैटरी की प्लस पिन में चली आती है। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, मतलब यहाँ पे हम पाँच वोल्ट देते हैं तो बैटरी कनेक्टर में कितना वोल्ट आती है, इसकी एक हम हॉट टेस्टिंग करके देख लेते हैं। इसके लिए हमारे पास जो एक बोर्ड है मैं उसमें आपको दिखाता हूँ। जैसे इस बोर्ड में, इस बोर्ड में मैं हॉट टेस्टिंग करके आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। इस बोर्ड में कंपोनेंट बहुत छोटी छोटी है जो दिखाने में परेशानी होती है, इसलिए मैंने आपको दूसरा बोर्ड में सो किया। इसका कंपोनेंट भी आप देख सकते हो, इसके करीब चार्जर कनेक्टर के करीब में ही कुछ कंपोनेंट यहाँ पे लगा, लगा हुआ है। तो सारी कंपोनेंट जो है चार्जिंग सेक्शन का है। तो इस, इसमें बहुत ही कम स्पेस थी, इसीलिए मुझे दिखाने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी, तो मैंने दूसरे बोर्ड में मैंने आपको दिखा दी। और तो चलिए अब मैं एक बार हॉट टेस्टिंग करके दिखा दूँ।